कोरोना वाइरस वैक्सिन से जुड़ी शंकाओं को दूर करने के लिए केंदर सरकार ने पहल की है स्वास्य मंत्रालई ने वैक्सिन से जुड़े चुनिंदा सवालों और जवाबों की एक फैर रिस्क जारी की कोविड-19 वैक्सिन को लेकर आम जनता के मन में जो सवाल है उनके जवाब देने की कोशिश की है भारत पे वैक्सिन का वपलब्द होगी? कौन सी वैक्सिन चुनी जाएगी? सबको लगेगी या कुछ को ही लगेगी? क्या वैक्सिन अनिवारिय होगी? वैक्सिन सेफ है या नहीं? जैसे कुछ सवाल है जिनके जवाब स्वास्य मंत्रालई ने देने की कोशिष की है आईए जानते हैं वैक्सिन से जुड़े वे अहम सवाल और स्वास्यमंत्रालाई के जवाब कोविड वैक्सिन जल्द आएगी या नहीं? स्वास्यमंत्रालाई का जवाब हाँ, वैक्सिन ट्रायल्स अंतिम चरण में है वैक्सिन के उपलब्दता के आधार पर भारत सरकार ने प्रायरिटी ग्रूप्स चुने है उन्हें वैक्सिन पहले मिलेगी क्योंकि उन्हें ज्यादा खत्रा है पहले ग्रूप में हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स शामिल है दूसरे ग्रूप में 50 साल से ज्यादा उम्र वाले लोग और को मॉवेट कंडिशन्स वाले 50 साल से कम उम्र के लोग होंगे वैक्सिन की कितनी डोस कब और कब लेनी है स्वास्य मंत्राली का जवाब वैक्सिन की दो डोस होगी, 28 दिन के अंत्राल पर लगेगी एंटी बॉडिस कब डेवलोप होगी स्वास्यमंत्राले का जवाब आम तोर पर वैक्सिर की दूसरी डोज मिलने के दो सफता बाद एंटी बॉडिस का परियाप्त लेवल डेवलोप होता है स्वास्यमंत्राले का जवाब हाँ बारत में आने वाली वैक्सिर दूसरे डेशो जितनी ही असरदार होगी क्या वैक्सिर लेना आनिवार्य है स्वास्यमंत्राले का जवाब कोवीड-19 का टिका करण एच्छिक होगा हाला कि सला यही है कि खुद को और अपने को बिमारी से बचाने के लिए वैक्सीन का पूरा शेडियूल लिया जाए क्या वैक्सीन सेफ होगी क्योंकि इतने कम वक्त में टेस्ट हुआ है स्वास्यमंत्राली का जवाब वैक्सीन देश में तभी उपलब्द होगी जब regulatory bodies उनकी सुरक्षा और FAKC के आधार पर clear कर देगी कौन सी वैक्सीन चुनी जाएगी स्वास्यमंत्राली का जवाब वैक्सीन केंडिडेट्स के clinical trials के डेटा को drug regulator जाच रहे है जिस भी टिके को लाइसंस मिलेगा वह अपेक शाकरूत, सुरक्षित और असरदार होगी हालाकि यह सुनिश्शित किया जाना चाहिए कि एक ही वैक्सीन का पुरा schedule पूरा किया जाए अलग-अलग वैक्सीन नहीं लगाई जा सकती मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं टिका करण के योग्य हूँ? स्वास्यमंत्राले का जवाब शुरू आती चरण में healthcare और frontline workers को वैक्सीन मिलेगी वैक्सीन की उपलब दाके आधार पर 50 प्लस वाले age group को टिका भी शुरू में लिल सकता है योग्य लाबार्थियों को उनके registered mobile number पर उस health facility की जानकारी दी जाएगी जहाँ टिका लगना है समय की सूचना भी फोन पर मिलेगी क्या बीना registration के वैक्सीन मिल सकती है? स्वास्यमंत्राले का जवाब नहीं, COVID-19 टिके के लिए registration अनिवार्य है उसके बाद ही टिका करण की जग और समय बताया जाएगा लाबार्थी को टिका करण की जानकारी गैसे मिलेगी? स्वास्यमंत्राले का जवाब ओनलाइन रजिस्टेशन के बाद लाबार्थी के मोबाईल नमबर पर SMS बेज कर टिका करण कैंद्र और समय की जानकारी दे दी जाएगी टिका करण पुरा होने पर भी अपडेट मिलेगी स्वास्यमंत्राले का जवाब हाँ, कोवीड का टिका करण शेडियूल पूरा होने के बाद रजिस्टर नमबर पर SMS जाएगा वैक्सिन की सभी डोस पूरी होने के बाद एक QR आधारिच सर्टिफिकेट भी रजिस्टर नमबर पर भेजा जाएगा वैक्सिन के लिए रजिस्टरेशन हे तू कौन से दस्तावेज मान्य स्वास्यमंत्राले का जवाब रजिस्टरेशन के वर्क इनमें से कोई एक ID दे सकते है ड्राइविंग लाइसेंस हेल्थ इंशरंस स्मार्ट कार्ड मन्रेगा कार्ड सांसदो, विधायको, विधान परिशत सदस्यों के पहचान पत्र पैन कार्ड, बैंक, पोस्ट ओफिस की पास्बूक, पास्पोर्ट, पैंशन दस्तावेज सरकारी कर्मचार्यों के सर्विस, आई कार्ड, वोटर आईडी टिका लगने से पहले आईडी दिखाना जरूरी है स्वास्ते मंत्राले का जवाब रजिस्ट्रेशन के वक जिस आईडी का इस्तमाल किया गया होगा टिका करण से पहले वेरिफिकेशन के लिए वही आईडी दिखानी होगी अगर आईडी नहीं दिखा पाए तो स्वास्यमंत्राले का जवाब फोटो आईडी लाबार्थी के रजिस्ट्रेशन और सत्यापन के लिए अनिवार्य है ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि टीका सही व्यक्ति को लगा है टीका करन केंद्र पर क्या करना होगा टीका लगने के बाद कम से कम आदे गुटे तक कैंद्र पर रहे अगर आपको कुछ दिखत लगे तो नस्दिक की स्वास्य दिकारी से संपर्क करे वैक्सिन तब भी धी जाएगी जब उसकी सुरक्षा साबित हो चुकी होगी कुछ लोखों में हलका बुकार दर्ज जैसे दिक्कते हो सकती है राज्यों को कोविड वैक्सिन से जुड़े साइडी वैक्स के लिए तैयारी करने को कह दिया गया है क्या कोविड मरीजों को वैक्सिन दी जाएगी? स्वासर मंत्राले का जवाब कन्फर्म या संदिग्ध कोविड केस टिका करन के अंदर पर संक्रमन फैला सकते है इसलिए ऐसे लोगों को लक्षन खत्म होने के 14 दिन बाद टिका करन के लिए जाना चाहिए कोविड से रिकोवर होने के बाद वैक्सिन लेना ज़रूरी है? स्वास्य मंत्राले का जवाब हाँ, फोस्ट हिस्ट्री चाहे जो हो वैक्सिन का शेडियोल पूरा करना चाहिए इससे बिमारी के खिलाप मजबूत इम्यून रिस्पॉंस में मदद मिलेगी भारत के पास प्लस टू से प्लस एट डिग्री में वैक्सिन स्टोर करने की शमता है? स्वास्य मंत्राले का जवाब भारत दुया के सबसे बड़े ठीका करन कारेक्रमों में से एक चलाता है देश की बड़ी और व्याबक आबादी तक वैक्सिन पहुचाने के लिए इसके धाचे को और मजबूत किया जा सकता है इस खबर के बारे में अपने विचार निच्चे कमेंट बॉक्स में लिकर बताए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले साथ ही कोरोना वैक्सिन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर ले